नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, jrf hindi 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम रीतिकाल को पढ़ रहे थे इकाई दो के अंतर्गत, और रीतिकाल में हमने लगभग आठ पार्ट्स इसके कर लिए थे, जिसमें हमने रीति सिद्ध और रीतिबद्ध प्रमुख कवियों के बारे में अच्छे से discuss कर लिया था और कौन-कौन से काव्यांग निरूपक कवि हैं और किसने, चाहे आपका अलंकार निरूपक रचनाएं रची हों या फिर छंद निरूपक रचनाएं रची हों, ये सारी चीज़ें हम पहले ही discuss कर चुके हैं। अगर आपने अभी तक रीति काल से रिलेटेड जो आठ पार्ट्स हमने कर लिए हैं नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके इकाई दो के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसको देख सकते हैं। वहाँ पर हमने विस्तार से ये चीज़ें पढ़ ली हैं। आज हम इसका नाइन्थ पार्ट लेकर आए हैं, जिसमें हम प्रमुख जो रीतिमुक्त कवि घनानंद और आलम हैं उनके बारे में discuss करेंगे। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की, और सबसे पहले हम जान लेते हैं आलम के बारे में, और उससे भी पहले हम रीतिमुक्त काव्य के बारे में जानते हैं। तो देखिए, रीतिमुक्त काव्य की अगर हम बात करें तो इसमें हमने पहले भी अच्छे से discuss कर लिया था कि रीतिमुक्त काव्य क्या है। जो ऐसे कवि जिन कवियों ने बिना किसी रीति में बंद कर या लक्षण ग्रंथों की रचना न करके अपने स्वच्छंद तरीके से रचनाएं रची हैं, उन्हीं को क्या कहा जाता है, रीतिमुक्त कवि कहा जाता है। मतलब जो रीति में बंद कर रचनाएं नहीं करते हैं उन्हीं कवियों को क्या कहा जाता है, रीतिमुक्त कवि कहा जाता है। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम देख लेते हैं कि रीतिकाल को तृतीय वर्ग के कवि रीतिमुक्त कहलाते हैं। तो देखिए, रीतिकाल के जो तीसरे वर्ग के कवि आते हैं इनको क्या कहा गया है, रीतिमुक्त कवि कहा गया है। जबकि डॉक्टर नगेंद्र और डॉक्टर बच्चन सिंह इन्हें क्या मानते हैं, ये कहते हैं इनको स्वच्छंद धारा के कवि। और जो आपके बिहारी हैं, बिहारी को उन्होंने कहा है क्लासिक कवि डॉक्टर बच्चन सिंह ने। तो ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है। तो यहाँ पर रीतिकाल के जो तृतीय वर्ग के कवि माने जाते हैं उन्हीं को नाम दिया है रीतिमुक्त कवि। इन कवियों ने लक्षण ग्रंथ की रचना करने या काव्यांगों को आधार बनाकर काव्य ग्रंथ लिखने की परंपरा से मुक्त होकर हृदय की स्वतंत्र वृत्तियों को काव्य में निबद्ध किया है। तो देखिए किन चीज़ों को किया इन्होंने, जो पहले के जो दो धाराओं के जो कवि थे कौन कौन से, जैसे आपके रीति सिद्ध और रीति मुक्त हुए, उन्होंने लक्षण ग्रंथ लिखने की जो परंपरा थी वो अपनाई। लेकिन जो आपके रीतिमुक्त कवि हुए हैं उन्होंने क्या किया कि जो आपका काव्यांगों को आधार बनाकर काव्य ग्रंथ लिखने की परंपरा थी उससे उन्होंने क्या किया, खुद को मुक्त किया और अपने हृदय की स्वतंत्र वृत्तियों को काव्य में निबद्ध किया। मतलब उनके मन मस्तिष्क में जो चीज़ें थी उसी को ही उन्होंने अपने काव्य में क्या किया है, निबद्ध करने का मतलब उनको रखा है। ठीक है, तो मुक्त की हुए वो एक तरीके से किससे, आपके जो परंपरा से चली आ रही जो रचनाएं थी या उनके अंदर जो वृत्तियां थी उनसे उन्होंने खुद को क्या किया, मुक्त किया। इसीलिए उनको कहा जाता था रीति मुक्त कवि। तो रीति काव्य की चली आ रही परंपरा से मुक्त होने के कारण ही ये कवि रीति मुक्त कहलाए। ठीक है, तो ये क्लियर हो गया कि रीति मुक्त क्यों कहलाए वो, क्योंकि इन्होंने क्या किया कि जो चली आ रही परंपरा है उससे मुक्त होकर रचनाएं रची। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए कि रीति काव्य धारा रीतिकाल में विशिष्ट स्थान रखती है। परिवेश में इस तरह के कवि भी दरबारी हैं, पर इन्होंने रीतिवाद की काव्यगत रूढ़ियों का पालन नहीं किया है। तो देखिए ये चीज़ महत्वपूर्ण है कि ये परिवेश से तो इस तरह के कवि भी दरबारी हैं, दरबार में तो ये रहते थे, ठीक है ना, लेकिन दरबार में रहकर भी इन्होंने क्या किया कि जो रीतिवाद की काव्यगत रूढ़ियां हैं उनका पालन इन्होंने नहीं किया है। तो घनानंद इसका सबसे बड़ा उदाहरण हमारे सामने है। जब राजा मोहम्मद शाह रंगीला के दरबार में वो मीर मुंशी थे, कई बार ये भी परीक्षा में पूछा जाता है, इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। हालांकि आगे हम विस्तार से घनानंद के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पर मैं एग्जाम्पल सिर्फ इसलिए दे रहा हूँ कि वो दरबारी कवि थे, किसी न किसी आश्रयदाता के आश्रय में रहते थे, लेकिन वो न सिर्फ आश्रयदाताओं को खुश करने के लिए रचनाएं रचते थे, बल्कि उनके अपनी जो हृदय की स्वतंत्र वृत्तियां थी उनको भी वो निबद्ध करते थे अपनी रचनाओं में। और इसी के चलते घनानंद को क्या किया गया था, उसको एक तरीके से वहाँ से निकाल दिया गया था उनके राज्य से, और लास्ट में उनकी मृत्यु हो गई थी। ठीक है ना, कि जब वो क्या आप अपनी जो सुजान थी, प्रेमिका थी, उसकी ओर अपना मुंह करके और राजा की ओर पीठ करके गाने लगे थे। तो यहाँ से हमें पता चलता है कि ये दरबारी तो थे, लेकिन मुक्त होकर रचनाएं रचते थे, किसी के बंधन में बंध कर नहीं रचते थे, चाहे उसका खामियाजा उन्हें अपनी मौत से ही क्यों ना झेलना पड़ा हो। तो ये उदाहरण है किसका कि रीतिकाल में ये भले ही दरबारी रहे हों, लेकिन रूढ़ियों से रूढ़ियों का पालन इन्होंने नहीं किया है। ठीक है, तो ये रीतिमुक्त काव्यधारा की सबसे बड़ी विशेषता मानी जाती है। यह आंतरिक अनुभूतियों का काव्य है। यह मूलतः आत्म प्रधान और व्यक्तिगत अनुभूति का काव्य है कि व्यक्तिगत अनुभूति का ही ये काव्य है, इसीलिए इसको क्या माना जाता है, रीतिमुक्त काव्य माना जाता है। I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा कि रीतिमुक्त काव्य क्या है, क्यों इसका नाम रीतिमुक्त पड़ा है। तो मैंने लगभग तीन जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं रीतिमुक्त काव्य के अंतर्गत वो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं कि इसी के चलते इसको क्या कहा जाता है, रीतिमुक्त काव्य कहा जाता है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं सबसे पहले आलम के बारे में, जो रीति मुक्त कवि हुए हैं, कौन-कौन से प्रमुख कवि हैं उनके बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले जो रीति मुक्त कवि हैं वो हैं आलम, और इनकी जो रचनाएं हैं माधवनल कामकंदला, श्याम स्नेही, सुदामा चरित और आलम केली, इनके बारे में हम आगे विस्तार से पढ़ेंगे। दूसरे जो कवि हैं घनानंद, जिसका जिनकी रचना है वियोग वेली, इश्कलता, विरहलीला, प्रीति पावस, प्रेम पत्रिका और कृष्ण कौमुदी। उसके बाद बोधा है, विरह वारिश, इश्कनामा, ठाकुर के बाद ठाकुर ठसक, ठाकुर शतक है इनकी दो रचनाएं। फिर द्विजदेव है, इनकी श्रृंगार लतिका सौरभ और श्रृंगार बतीसी, तो ये रचनाएं इनकी हैं। पांच महत्वपूर्ण कवि रीतिमुक्त काव्यधारा के अंतर्गत आते हैं। इन्हीं से रिलेटेड प्रश्न पूछने की संभावना रहती है ugc net की परीक्षा में। और इसके अलावा जो अन्य हैं उनको हम अगले लेक्चर में discuss करेंगे। आज हम मेनली दो कवियों को ही इसमें फोकस कर रहे हैं, आपके आलम और घनानंद को। तो चलिए सबसे पहले हम आलम और उनके काव्य को जान लेते हैं। पहले कवि हैं, है ना, ये जाति के ब्राह्मण थे जो शेख नाम की रंगरेजिन से विवाह कर मुसलमान बन गए थे। तो क्या है, आलम के बारे में इतनी ही जानकारी उपलब्ध है। हालांकि इनके जन्म और मृत्यु के बारे में कोई ज़्यादा जानकारी उपलब्ध नहीं होती है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के हिंदी साहित्य के इतिहास में जो चीज़ इनके बारे में वर्णित है वो यही है कि ये जाति के ब्राह्मण थे और शेख नाम की रंगरेजिन से विवाह कर मुसलमान बन गए थे। और माना यह जाता है कि जो शेख थी वो भी क्या थी, अच्छी कवित्री मानी जाती हैं उस वक्त की। ठीक है, अगर हम इनके आश्रयदाता की बात करें आलम के, तो इनके जो आश्रयदाता थे देखिए औरंगजेब के जो पुत्र थे मुअज्जम, ठीक है, तो उनके आश्रय में आलम रहते थे। कविता काल की बात की जाए तो कविता काल भी ये शुक्ल के हिंदी साहित्य के इतिहास के अंतर्गत रखा गया है कि सोलह सौ तिरासी से लेकर सत्रह सौ तीन ईस्वी तक माना जाता है कि इनका कविता काल रहा है। ठीक है, कविताओं के संग्रह का नाम, इनकी जो कविता है देखिए उसके संग्रह का नाम आलम केली है। इसमें आलम के साथ साथ शेख के भी कविता हैं। तो जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि जो शेख रंगरेजिन थी वो भी एक अच्छी कवित्री थी और उसके साथ मिलकर इन्होंने आलम केली जो इनकी कविताओं का संग्रह है उसको लिखा है। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें जो रीतिमुक्त कवि आलम हुए हैं उनके बारे में थी, कौन उनके आश्रयदाता थे, कब से कब तक उनका कविता काल माना जाता है और उनका जो प्रमुख कविता संग्रह आलम केली है। ठीक है, जाति के ब्राह्मण थे। क्लियर है, ये इनके बारे में संक्षिप्त सा परिचय था इनका। अब हम इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं उनके बारे में जान लेते हैं कि उनमें कौन सी चीज़ वर्णित इन्होंने की है। सबसे पहली चीज़ यहाँ पर देखिए माधवनल कामकंदला इनकी जो प्रमुख रचना मानी जाती है। इसमें इन्होंने क्या किया है, अवधी भाषा में रचित श्रृंगार रस प्रधान प्रेमाख्यान प्रबंध काव्य है ये। ठीक है, तो भाषा क्या है इसकी, अवधी है, और रस कौन सा है इसमें प्रधान, वो है श्रृंगार रस, और कैसा है ये, प्रेमाख्यानक प्रबंध काव्य है। तो कितनी चीज़ें हैं माधवनल कामकंदला के बारे में देखिए, तीन चीज़ें, भाषा इसकी अवधि हो गई और रस इसमें कौन सा है, श्रृंगार रस प्रधान है और प्रेमाख्यानक काव्य ये प्रकार इसका माना जाता है। ठीक है, तीन चीज़ें हैं माधवनल कामकंदला के बारे में, बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है, कई बार इसको परीक्षा में पूछा जाता है। अगर हम बात करें देखिए दूसरी जो इनकी महत्वपूर्ण रचना है सुदामा चरित, तो सुदामा चरित मतलब कृष्ण के जो परम मित्र हुए हैं सुदामा, तो उन्हीं के चरित्र का मतलब है चरित्र का वर्णन इसमें एक तरीके से देखने को मिलता है। कृष्ण के जो परम मित्र हैं देखिए दरिद्र ब्राह्मण सुदामा की कथा का वर्णन इसमें किया गया है और यह भी इनका प्रबंध काव्य माना जाता है, या यूं कहें कि प्रबंधात्मक काव्यकृति है ये, किसकी, आपके आलम कवि की। ठीक है, तो कृष्ण के जो परम मित्र हुए हैं देखिए कौन, सुदामा, उन्हीं की कथा इसमें वर्णित की गई है।
बात अगर करें इस, इनकी जो तीसरी रचना है देखिए श्याम स्नेही, तो ये है इनका खंड काव्य। तो देखिए खंड काव्य क्या है, प्रबंध काव्य क्या है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको इनिशियल जब हमारा ये स्टार्टिंग किया था हमने इस चैनल की, वहाँ पर अच्छे से बता दिया था। हालांकि इनको हम एक बार फिर से करेंगे अच्छे से, लेकिन वहाँ पर हमने अच्छे तरीके से बता भी दिया था कि काव्य के कितने भेद होते हैं और कौन खंड काव्य में आता है, कौन प्रबंध काव्य और कौन मुक्तक काव्य है। ये चीज़ें भी आपको पता होना बहुत ज़रूरी है, कई बार परीक्षा में इनको भी पूछा जाता है। तो जो श्याम स्नेही है इनका, देखिए ये खंड काव्य है और इसमें रुक्मणी विवाह की कथा दोहा चौपाई में बताई गई है। तो इनकी जो विषय वस्तु है, देखिए इनकी जो प्रमुख रचना है, इसके बारे में भी आपको थोड़ी थोड़ी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। कई बार परीक्षा में इनकी विषय वस्तु के बारे में या इनके जो प्रकार हैं उनके बारे में भी पूछा जाता है। आखिरी जो है देखिए आलम के लिए, हालांकि इसके बारे में हम पहले भी बात कर चुके थे। यहाँ पर इनके बारे में देखिए मुक्तक काव्य है ये, इसमें नवोढ़ा, प्रौढ़ा, मानिनी, खंडिता आदि विभिन्न प्रकार की नायिकाओं की विभिन्न परिस्थितियों के मनोरम चित्रण के अतिरिक्त कृष्ण और गोपियों के प्रेम का भी वर्णन मिलता है। तो देखिए पहले तो उन्होंने नायिकाओं की जो विभिन्न विभिन्न परिस्थितियां हैं, ठीक है, या प्रकार हैं, उनको इसमें वर्णित किया गया है। तो देखिए नायक और नायिका के जो प्रकार हैं इनको भी हम पढ़ेंगे जब हम आपका जो काव्यशास्त्र है वहाँ पर हम इनको अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। जो आपका दृश्य काव्य होते हैं उनमें हम चीज़ इन चीज़ों को पढ़ेंगे कि नायक कितने कितने प्रकार हैं, नायिका के कितने प्रकार हैं। बस आप यूं ही बने रहिए Hindi Sahitya warta चैनल के साथ, और यहाँ पर हम आपको कंप्लीट तैयारियाँ करवाएंगे ugc net की, और जिस भी टॉपिक से जिस तरीके से प्रश्न बनने की संभावना रहती है वो कोशिश करेंगे हम कि सब तरीके से प्रश्नों को discuss किया जाए। अगर आप चाहते हैं कि आप टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ना चाहते हैं, जहां पर हम जो भी हम अभी पढ़ रहे हैं इससे रिलेटेड जो भी प्रश्न बनते हैं उनको हम क्विज के जरिए वहां पर करते हैं। आप चाहें तो टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। तो ये थी आलम के बारे में महत्वपूर्ण चीज़ें कि इनकी जो प्रमुख रचनाएं कौन-कौन सी हैं और उनकी विषय वस्तु क्या है और किस प्रकार की रचनाएं इन्होंने रची हैं। अब हम देख लेते हैं कि आलम के बारे में जो अन्य विद्वान हैं उनके मत क्या हैं या आलोचकों के मत क्या हैं। तो सबसे पहले आचार्य रामचंद्र शुक्ल लिखते हैं, आलम रीतिबद्ध रचना करने वाले कवि नहीं थे। तो ये रीतिबद्ध नहीं थे बल्कि कैसे थे, रीति मुक्त थे। ये प्रेमोन्मत्त कवि थे या प्रेम में मग्न रहने वाले कवि थे और अपनी तरंग के अनुसार रचना करते थे। तो देखिए यहाँ से हमें पता चल रहा है फिर से कि ये अपने स्वतंत्र रूप से कविताएं रचते थे, ठीक है, इसीलिए इनको कहा गया कि अपनी तरंग के अनुसार रचना करते थे और इसी से इनकी रचनाओं में हृदय तत्व की प्रधानता है कि मतलब इनके मन मस्तिष्क में जो चीज़ें थी वो उसी की प्रधानता देखने को मिलती है आलम के काव्य में। तो ये कौन मानते हैं, ये मानते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। और शुक्ल से संबंधित बहुत सारे आपने देखा होगा कि कथन है, कई बार परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस कवि के बारे में या किस काल विभाजन के बारे में क्या चीज़ कहते हैं, ये चीज़ आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, थोड़ी थोड़ी जानकारी इसके लिए रखना ज़रूरी होती है। नेक्स्ट है देखिए, ये भी शुक्ल जी ही कहते हैं, प्रेम की पीर या इश्क का दर्द इनके एक एक वाक्य में भरा पाया जाता है। उत्प्रेक्षाएं भी इन्होंने बड़ी अनूठी और बहुत अधिक कही हैं। तो ये भी शुक्ल जी मानते हैं कि जो प्रेम की पीर, पीर का मतलब दर्द या इश्क का जो दर्द है, इनके वाक्य में भरा पाया जाता है। ठीक है, और उत्प्रेक्षाएं इन्होंने बड़ी अनूठी और बहुत अधिक कही हैं, ये भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल मानते हैं आलम के बारे में। आगे शुक्ल लिखते हैं, देखिए, प्रेम की तन्मयता की दृष्टि से आलम की गणना रसखान और घनानंद की कोटि में होनी चाहिए। तो तीन महत्वपूर्ण कथन हैं, तीनों ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आलम के संबंध में। हो सकता है इनको परीक्षा में पूछा जाए और पूर्व में ये परीक्षा में पूछी भी गई हैं, तो एक बार आप इनको नोट डाउन कर लीजिए, चाहें तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका। अगर स्क्रीनशॉट नहीं लेना चाहते हैं तो आपको टेलीग्राम ग्रुप में इसका पीडीएफ भी प्रदान कर दिया जाएगा। तो ये थे शुक्ल के कथन आलम के बारे में। अब हम देख लेते हैं अन्य विद्वानों के कथन कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले विश्वनाथ त्रिपाठी कहते हैं, देखिए, आलम का काव्य ही नहीं जीवन भी स्वच्छंद एवं मुक्त था। तो देखिए, जो विश्वनाथ त्रिपाठी हैं हिंदी साहित्य के सरल इतिहास में ये कहते हैं कि आलम का काव्य ही नहीं है स्वच्छंद, बल्कि इनका जीवन भी क्या है, स्वच्छंद एवं मुक्त है। ठीक है, स्वतंत्र तरीके से ये रचनाएं रचते हैं और जीवन भी इनका एक तरीके से क्या है, स्वतंत्र ही है, स्वच्छंद एवं मुक्त है, किसी भी बंधन में ये बंध कर नहीं रहने वाले हैं। ठीक है, तो ये मानते हैं विश्वनाथ त्रिपाठी आलम के संबंध में। आगे देखिए, डॉक्टर नगेंद्र हिंदी साहित्य का इतिहास जो इनके द्वारा संपादित है, उसमें ये कहते हैं कि उनके द्वारा, उनके मतलब आलम के द्वारा वर्णित प्रेम चेष्टा प्रधान बाह्य नहीं है, अनुभूति प्रधान आंतरिक है। तो देखिए, हमने पहले भी कहा कि रीतिकाल क्या है, अनुभूति जन्य जो है काव्य है। ठीक है, तो यही चीज़ यहाँ पर नगेंद्र कह रहे हैं फिर से कि जो आलम है उनका जो वर्णित प्रेम है वो चेष्टा प्रधान बाह्य नहीं है, किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा वो वो नहीं किया जा रहा है, लेकिन वो उनकी अनुभूति है, है ना, अपने अंदर की जो उनकी इच्छा है उसी का वो परिणाम है। ठीक है, इसलिए उनकी शैली क्या है, मार्मिक है, हृदय को स्पर्श करने वाली है, उसमें अभिलाषा और वेदना की प्रधानता है, इसलिए वह आपाततः फारसी की प्रेम पद्धति की ओर अधिक झुका हुआ है। तो ये चीज़ मानते हैं देखिए डॉक्टर नगेंद्र किसके संबंध में, आलम के संबंध में। तो ये थे आलम के संबंध में महत्वपूर्ण तथ्य कि उनकी जीवन परिचय थोड़ा सा, कि वो शेख रंगरेजन से प्रेम करते थे और वो मुसलमान हो गए थे, हालांकि वो क्या थे, ब्राह्मण थे। एंड उसके बाद आलम केली की जो रचना की थी उन्होंने शेख रंगरेजन के साथ मिलकर की थी। ठीक है, और इसके अलावा जो विद्वान हैं उनके संबंध में क्या क्या चीज़ें कहते हैं, माधोनल कामकंदला उनकी जो प्रमुख रचना है। ठीक है, ये सारी चीज़ें इसमें हमने discuss कर ली हैं। अब हम देख लेते हैं जो दूसरे महत्वपूर्ण कवि हैं रीतिकाल के, रीतिमुक्त कवि जो हैं वो हैं घनानंद। तो घनानंद रीतिमुक्त कवियों में अपना विशेष स्थान बनाने में सक्षम हुए हैं। इनकी अन बहुत सारी रचनाएं हैं, है ना, लेकिन जो जो भी महत्वपूर्ण रचनाएं हैं वो हम यहाँ पर अभी देखेंगे। तो यहाँ पर अगर हम इनके जन्म की बात करें, देखिए सोलह सौ नवासी में बुलंदशहर में इनका जन्म हुआ था। अगर हम इनकी मृत्यु की बात करें तो सत्रह सौ उनतालीस में वृंदावन में ही इनका देहांत हुआ था, है ना। तो ये दो चीज़ें इनके बारे में महत्वपूर्ण हैं, बुलंदशहर में जन्म और वृंदावन में मृत्यु। तो अगर हम इनके संप्रदाय की बात करें तो ये निम्बार्क संप्रदाय में दीक्षित हो गए थे। कहाँ से जाने के बाद, जब इनको मोहम्मद शाह रंगीला के दरबार से निकाल दिया गया था तो ये वैष्णव हो गए थे और निम्बार्क संप्रदाय में दीक्षित हो गए थे वृंदावन में जाकर, ठीक है। और वहीं वृंदावन जाकर में जाकर इनका देहावसान हो गया था सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में। तो घनानंद से रिलेटेड ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। कई बार ये से पूछा जाता है कि ये वहाँ से निकालने के बाद, है ना, दिल्ली से निकालने के बाद कहाँ चले गए थे, वृंदावन में चले गए थे और क्या हो गए थे, वैष्णव हो गए थे और संप्रदाय कौन सा अपना लिया था, निम्बार्क संप्रदाय अपना लिया था, मतलब उसमें ये दीक्षित हो गए थे, ठीक है। अगर इनकी प्रेमिका की बात की जाए तो ये तो सर्वविदित है, सब लोग जानते हैं, बहुत ही सिंपल है कि सुजान से ये प्रेम करते थे और आश्रयदाता मोहम्मद शाह रंगीला थे और मोहम्मद शाह रंगीला के दरबार में ये क्या थे, मीर मुंशी का काम करते थे। तो ये प्रश्न भी यहाँ से बनने की संभावना कई बार परीक्षा में रहती है। और इसके अलावा इन्हें घनानंद को क्या कहा जाता है, प्रेम की पीड़ का कवि का कवि भी कहा जाता है, ठीक है। शुक्ल का जो प्रमुख कथन है देखिए घनानंद के संबंध में, ये कहते हैं कि ये साक्षात रसमूर्ति और ब्रजभाषा काव्य के प्रधान स्तंभों में से एक हैं। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का ये कथन बहुत ही महत्वपूर्ण है आपका घनानंद के संबंध में। ये सारी चीज़ें घनानंद के विषय में कई बार परीक्षा में पूछी जाती हैं, इनको याद रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो अब हम देख लेते हैं कि आपके जो घनानंद हैं इनके संबंध में अन्य जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं या इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं कौन-कौन सी हैं। हालांकि हमने पीछे देख ली थी कि इनकी प्रमुख रचनाएं कौन-कौन सी हैं, यहाँ पर हम जो प्रमुख हैं उनके बारे में देखेंगे कि उनमें कौन सी चीज़ उसमें निहित है। सबसे पहले अगर सुजान हित की बात करें तो इसमें सुजान के प्रति पाँच सौ से ऊपर कवित सवैये पाए जाते हैं। सुजान के प्रति, किसके प्रति है, सुजान हित नाम से ही पता चल रहा है कि ये उनकी जो प्रेमिका के प्रति इन्होंने पाँच सौ से ऊपर कविता और सवैये कहे हैं। दूसरी जो इनकी रचना आती है देखिए पदावली, इसमें इन्होंने एक हज़ार से अधिक पद गाए हैं या पाए जाते हैं। कृष्ण लीलाओं से इन्होंने उन्हीं विषयों को चुना है जिन्हें सूरदास, परमानंद दास आदि अष्टछापी कवियों ने अपनाया था। तो देखिए पदावली में इन्होंने जो कृष्ण लीलाओं को उन्होंने अनुसरण किया था के लिए जो विषय जो चुने इन्होंने कहाँ से चुने, अष्टछापी कवियों से चुने हैं। अगर हम बात करें इनकी जो प्रमुख रचना है देखिए कृष्ण कौमुदी, तो इसमें नाम से पता चल रहा है कि कृष्ण कौमुदी, कृष्ण की जो लीलाएं हैं उसका इसमें वर्णन देखने को मिलता है कृष्ण कौमुदी में। और यमुना यश में यमुना का जो महात्म्य है वो वर्णित किया गया है। तो देखिए चार रचनाएं हैं। पांचवी जो इनकी प्रेम पत्रिका है, प्रेम पत्रिका में कृष्ण के नाम पत्र लिखकर उन्हें ब्रजवासियों की ओर से अनेक प्रकार के उलाहने दिए गए हैं।
तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि किस रचना में कृष्ण के नाम पत्र लिखकर उन्हें ब्रजवासियों की ओर से अनेक प्रकार के उलाहने दिए गए हैं, तो ये है प्रेम पत्रिका। या फिर पत्र को ना लिखकर इस तरीके से ही पूछा जा सकता है कि, कि जो आपका कृष्ण है को अनेक प्रकार के उलाहने दिए गए हैं किस रचना में, तो वो आएगा आपका प्रेम पत्रिका। ठीक है, नेक्स्ट देखिए इनकी जो अगली रचना है वो है इश्कलता। तो इश्कलता में इन्होंने देखिए पंजाबी और उर्दू के शब्दों की भरमार सी कर दी है। ऐसा माना जाता है कि ज़्यादातर इसमें शब्द किसके मिलते हैं हमें इश्कलता में, पंजाबी और उर्दू भाषा के, और इसमें प्रेम के उदात्त स्वरूप का चित्रण किया गया है। ठीक है, तो इश्कलता में प्रेम के उदात्त स्वरूप का चित्रण है। बात अगर हम वियोग वेली की रचना की करें तो इसमें श्रृंगार चित्रण फारसी छंदों के सफल प्रयोग के साथ हुआ है। तो श्रृंगार परक जो इनकी रचना मानी जाती है वो कौन सी है, वियोग वेली है, और ये फारसी छंदों में लिखी गई है। अगली जो महत्वपूर्ण रचना है देखिए सरस बसंत, यह इनका एक छोटा सा ग्रंथ माना जाता है और इसे एक लंबी कविता भी कहा जा सकता है। देखिए ग्रंथ है तो छोटा सा है, अगर कविता की बात करें तो वो क्या है, बहुत लंबी कविता कह सकते हैं हम किसको, सरस बसंत को। इसके अलावा प्रीति पावस में वर्षा वर्णन किया गया है। तो इनकी जो अगली रचना है देखिए वो है प्रीति पावस, इसमें इन्होंने वर्षा का वर्णन किया है। तो ये इनकी जो महत्वपूर्ण रचनाएं थी कि उसके अंदर कौन-कौन सी चीज़ें इन्होंने समाहित की हैं या किस छंद का प्रयोग किया गया है, किस भाषा का प्रयोग किया गया है, ये सारी चीज़ें हमने घनानंद के संबंध में जानी। इसके अलावा भी इनकी बहुत सारी रचनाएं आपको मिल जाएंगी, लेकिन जो प्रमुख थी वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। तो आपको जहाँ कहीं से भी घनानंद के संबंध में या इनकी जो प्रमुख रचनाएँ मिलती हैं आप चाहें तो उनको वहाँ से भी देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने फोकस किया है मेनली जो भी प्रमुख रचनाएँ इनकी मानी जाती हैं। इसके बाद अगर हम बात करें जो रीतिमुक्त कवि घनानंद हैं और उनके काव्य के बारे में, तो देखिए सबसे पहले इनकी जो रचनाओं का संग्रह है वो भारतेंदु हरिश्चंद्र ने सुंदरी तिलक में प्रकाशित कराया था। तो ये चीज़ें इनके संबंध में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं घनानंद के बारे में, क्योंकि जिस प्रकार भक्ति काल में हमने देखा कि आपके जो चार स्तंभ माने जाते हैं, ठीक है, जैसे सूर, जायसी, तुलसी और आपका कबीर हैं, ठीक वैसे ही आप यहाँ पर देखेंगे रीतिकाल में, है ना, जैसे आपके बिहारी हो गया, घनानंद हो गया, ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण नाम है रीति काल के अंतर्गत। ठीक है, तो इनके संबंध में आपको चीज़ें बहुत ज़्यादा याद रखना ज़रूरी है। तो इसके उपरांत सुजान शतक नाम से इनके 119 छंद प्रकाशित हुए हैं। इसके उपरांत आपका सुंदरी तिलक में प्रकाशित होने के बाद जो इनका प्रथम संग्रह माना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए संवत उन्नीस सौ चौवन में रत्नाकर जी ने घनानंद की रचनाओं का संग्रह सुजान सागर नाम से प्रकाशित कराया था। तो देखिए सुजान सागर नाम से प्रकाशित किसने करवाया था? रत्नाकर जी ने, जगन्नाथ दास रत्नाकर जो हुए हैं उन्होंने उन्नीस सौ चौवन में ठीक है, संवत है ये। घनानंद की रचनाओं का संग्रह किया था सुजान सागर नाम से। ठीक है, और घनानंद की जो संपूर्ण रचनाओं का वैज्ञानिक रीति से संपादन और प्रकाशन किसने किया था? ये किया था विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने, और जिसमें 502 छंद हैं। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। पहले वैज्ञानिक अगर रीति से देखा जाए तो वो क्या था विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने। अगर हम ऐसे ही देखें कि रत्नाकर की रचनाओं का संग्रह किसने किया था सबसे पहले, तो वो किया था संवत उन्नीस सौ चौवन में। ठीक है, ये है आपका जगन्नाथ दास रत्नाकर, और भारतेंदु ने किया था सुंदरी तिलक में प्रथम संग्रह। ठीक है, तो ये थी घनानंद के संबंध में इनकी जो प्रमुख काव्य कृतियाँ हैं या इनकी जो कृतियों के बारे में जो महत्वपूर्ण तथ्य थे वो हमने यहाँ पर रखे हैं कि इनकी रचनाओं को संग्रह सबसे पहले किसने संग्रहित किया था। अब हम देख लेते हैं कि घनानंद के संबंध में अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग कथन कहे हैं, उनके बारे में जान लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर शुक्ल के ही तीन पद कथन हमने रखे हैं कि प्रेम की पीर ही को लेकर इनकी वाणी का प्रादुर्भाव हुआ, प्रेम मार्ग का ऐसा प्रवीण और धीर पथिक तथा जमादानी का ऐसा दावा रखने वाला ब्रजभाषा का दूसरा कवि नहीं हुआ है। तो ये मानते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल कि जो घनानंद थे वो प्रेम की ही पीर को लेकर जन्मे थे, एक तरीके से इनका प्रादुर्भाव हुआ था इनकी वाणी का, और प्रेम मार्ग का ऐसा प्रवीण और धीर पथिक तथा जमादानी का ऐसा दावा रखने वाला ब्रजभाषा का कोई दूसरा कवि नहीं हुआ है। आगे वो कहते हैं कि इनकी सी विशुद्ध, सरस और शक्तिशालिनी ब्रजभाषा लिखने में और कोई समर्थ नहीं हुआ। विशुद्धता के साथ साथ प्रौढ़ता और माधुर्य भी अपूर्व है। तो देखिए विशुद्धता के साथ साथ ये मानते हैं कि इनमें प्रौढ़ता भी है और माधुर्य भाव भी इनमें देखने को मिलता है जो कि अपूर्व है। ये भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल मानते हैं। आगे लिखते हैं कि प्रेम की अनिर्वचनीयता का आभास घनानंद के ने विरोधाभासों के द्वारा दिया है। तो प्रेम की अनिर्वचनीयता का आभास घनानंद के ने किसके माध्यम से दिया है? विरोधाभासों के द्वारा दिया है। ये बात भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल मानते हैं। अब आगे देखिए विश्वनाथ त्रिपाठी क्या कहते हैं। ये कहते हैं कि घनानंद प्रेम के गंभीर कवि हैं। वियोग में सच्चा प्रेमी जो वेदना सहता है, उसके चित्त में जो विभिन्न तरंगें उठती हैं उनका चित्रण घनानंद ने किया है। ये मानते हैं विश्वनाथ त्रिपाठी कि ये प्रेम की पीर के साथ साथ क्या है, घनानंद प्रेम के गंभीर कवि हैं। जो वियोग में सच्चा प्रेमी वेदना सहता है उसके चित्त में जो तरंगें उठती हैं उनका चित्रण ही घनानंद ने किया है। ये मानते हैं विश्वनाथ त्रिपाठी। अगर हम डॉक्टर वासुदेव सिंह की बात करें तो ये कहते हैं घनानंद की भाषा सरल और स्वाभाविक है जिसमें लक्ष्यार्थ और व्यंग्यार्थ का प्राधान्य है। तो देखिए दो चीज़ों का इसमें प्राधान्य माना गया है, किसके द्वारा? वासुदेव सिंह के द्वारा। एक तो लक्ष्यार्थ और दूसरा आपका व्यंग्यार्थ का प्राधान्य माना जाता है। तो डॉक्टर जो वासुदेव सिंह है इन्होंने भाषा के संबंध में देखिए ये बात कही है घनानंद की भाषा के संबंध में। ठीक है, आगे देखिए डॉक्टर बच्चन सिंह हिंदी साहित्य के दूसरा इतिहास में कहते हैं घनानंद प्रेम की यातना के कवि हैं, प्रेम का ऐसा आवेग न ठाकुर में है और न ही बोधा में। तो देखिए अन्य जो रीतिमुक्त कवि हैं उनसे उन्होंने इनकी तुलना की है कि ये प्रेम की तन्मयता के कवि हैं, कि प्रेम में तल्लीन रहने वाले कवि हैं, ठीक है। और जो प्रेम का आवेग इनके काव्य में देखने को मिलता है घनानंद के, वो हमें ठाकुर और बोधा में देखने को नहीं मिलता है, ये बात मानते हैं डॉक्टर बच्चन सिंह। आगे इनके संबंध में और जो महत्वपूर्ण विद्वान हैं देखिए वो क्या कहते हैं। सबसे पहले हम रामधारी सिंह दिनकर देखिए ये क्या कहते हैं, और इनका जो ये कथन है बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार इसको पूछा जाता है, इसको याद रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। देखिए, रीतिकाल की बौद्धिक विरहानुभूति, निष्प्राणता और कुंठा के वातावरण में घनानंद की पीड़ा की टीस सहसा ही हृदय को चीर देती है और मन सहज ही मान लेता है कि दूसरों के लिए किराए पर आंसू बहाने वालों के बीच यह ऐसा कवि है जो सचमुच अपनी पीड़ा में ही रो रहा है। तो देखिए, कई बार यहाँ से पूछा जा सकता है कि, कि दूसरों के लिए किराए पर आंसू बहाने वाले कवियों के बीच अकेला कवि है जो सचमुच अपनी पीड़ा में रो रहा है। यह कथन किसका है या किसके संबंध में कहा गया है? तो कथन है रामधारी सिंह दिनकर का और कहा है घनानंद के संबंध में। तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण ये कथन है, इसको आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं। आगे जो डॉक्टर नगेंद्र हैं देखिए वो कहते हैं घनानंद के प्रेम का उदय अवश्य सुजान के शरीर से हुआ था। तो ये मानते हैं कि घनानंद का जो प्रेम था वो भले ही सुजान के शरीर से हुआ था, मतलब कि जो वैश्या थी उसके रूप को पर आसक्त होकर उनका जो प्रेम उदित हुआ था, लेकिन जो उसकी परिणति है वो सुजान परमेश्वर में हुई थी। मतलब सुज्ञान मतलब उसकी परिणति, मतलब उसका जो अंत है एक तरीके से, आखिर का आखिर का जो मतलब लक्ष्य है वो क्या है, ईश्वर तक पहुंचना ही माना गया है कि वो पहले तो एक नारी के शरीर से हुआ था, पर उसकी जो परिणति है वो सुज्ञान या परमेश्वर में हुई थी, ये मानते हैं डॉक्टर नगेंद्र। तो ये थे प्रमुख कथन घनानंद के बारे में, और घनानंद से रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण तथ्य थे वो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं। अगर इस लेक्चर में मुझसे कहीं पर कुछ एक त्रुटि रह गई हो तो आप बेझिझक मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर कह सकते हैं, या फिर आपके पास कुछ अन्य महत्वपूर्ण जानकारियां हैं आलम और घनानंद के संबंध में या रीति मुक्त काव्यधारा के संबंध में, तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं ताकि सब लोगों तक अच्छे से जानकारी प्राप्त हो सकें। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। रीति मुक्त काव्यधारा का अगला पार्ट हम जल्द आपके बीच में लेकर आएंगे। आप बने रहिए यूं ही Hindi Sahitya warta चैनल के साथ। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।